मैंने चार साल अपनी घिसवा के कुछ पढ़ाई लिखाई करी, स्किल सीखी, सोचा कंटेंट बनाऊंगा तो अपना भी फायदा करूंगा, दूसरों का भी फायदा करूंगा। फिर मेरी जिंदगी में आई एंटीना लोपेज। ये वही मोहतरमा है जो नौ लाख रुपए हर महीने कमा रही हैं। और मजे की बात यह है, इनकी दो बहनें भी हैं, कायरा और ये आंटी, दोनों नौ लाख के ऊपर जा चुकी हैं। धीरे धीरे मुझे ये लगने लगा था मेरी सारी मेहनत बर्बाद होती जा रही है। फिर मुझे एक सज्जन व्यक्ति की बात याद आई जो कहते थे,
वो हम भी बना लेंगे।
बस इसी चीज को लेके मैंने अपने दूरभाष यंत्रों को एक्टिवेट किया ताकि मैं भी एंटीना लोपेज या कायरा आंटी या अंकल जो बोलो वो बना सकूं।
देख तेरे संसार की हालत क्या हो गई भगवान, कितना बदल गया इंसान।
ai influencers को आप इन तस्वीरों में देखते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं ai influencers जो हैं वो दो तरीके के होते हैं। इमेज ओनली इन्फ्लुएंसर्स, जैसे हमारी एंटीना आंटी, जिनके पास सिर्फ इमेजेस पोस्ट करने के लिए है, रील्स वीडियोस जैसी चीजें तो इनके यूनिवर्स में एग्जिस्ट ही नहीं करती, ये सिर्फ आपका डोपामिन बढ़ाने के लिए होती है। दूसरे होते हैं रीमिक्स ai influencers, जो हर मीडिया फॉर्म में आपको कंटेंट प्रोवाइड करेंगे, चाहे वो इमेजेस हो, वीडियो हो या हो ऑडियो। तो यहाँ हम सिर्फ इमेज जनरेट करके कोई ai influencer नहीं बनाने वाले हैं। अगर आपको सीरियसली इसको नोट छप्पन की मशीन बनाना है तो आपको कंटेंट डालना पड़ेगा, मिट्टी का पुतला नहीं दिखाना है हमें जो डोपामिन बढ़ाए। तो शुरू करते हैं इसे स्टेप वन के साथ, इमेजेस। आपको अपना ai influencer का एक कैरेक्टर फेस चाहिए, ये नहीं कि आप बस इमेज जनरेट करते रहें और फेस मैच नहीं कर रहा और आप लगे हो धन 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 पोस्ट करने में। तो उसके दो तरीके हैं।
पहला बता।
आपको बहुत लोग सिखा रहे होंगे कि टेंसर आर्ट पे जाओ, इमेजेस मॉडल, इमेज मॉडल और स्टाइल्स, यानी इमेज एनिमे स्टाइल होनी चाहिए या कितनी डिटेल्स उसमें होनी चाहिए, realistic होनी चाहिए या कार्टूनिस्टिक होनी चाहिए।
अबे आसान भाषा में समझा।
अगर हम realistic इमेज बनाना चाहते हैं जो जरूरी है ai influencer के केस में, तो उसके लिए एक इमेज मॉडल पहले से तैयार आपको मिलता है, जिसमें बस आप प्रॉम्प्ट डाल के आप वो ही स्टाइल की इमेजेस बना सकते हैं। आपको प्रॉम्प्ट में बार-बार नहीं लिखना पड़ता है कि इस इमेज को ऐसा बनाओ या वैसा बनाओ, वो मॉडल उसी तरीके से डिजाइन रहता है कि वैसे ही स्टाइल्स आपको मिलेंगे हर इमेज में। तो अगर आपको realistic इमेजेस बनानी है तो उसमें एक बेस्ट इमेज मॉडल आता है, उसे हम कहते हैं जगरनॉट मॉडल, जो ऐसी realistic इमेजेस जनरेट करता है। लेकिन अगर आप टेंसर आर्ट पे बनाना चाहें तो बना सकते हैं, बट वो पूरी तरीके से फ्री नहीं होगा। लेकिन हम हैं जुगाड़ू आदमी, हमें चाहिए फुल फ्री, तो हम इस्तेमाल करेंगे गूगल कोलैब का। उसके अंदर हम जगरनॉट मॉडल का इस्तेमाल करेंगे और आसान भाषा में बताऊं तो फोकस इंटरफेस का इस्तेमाल करेंगे, जो कि स्टेबल डिफ्यूजन और मिड जर्नी के घोल से बना हुआ नींबू पानी समझ लो। खैर मैंने डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दिया है, आप उसको क्लिक करके ऐसे इंटरफेस पे पहुंचेंगे। यहाँ पर कनेक्ट के ऑप्शन पे आके आप जीपीयू को कनेक्ट करेंगे और प्ले के बटन पे क्लिक कर देंगे, और जब ये पूरी तरह लोड हो जाएगा तो आपको नीचे यहाँ पर एक लिंक देखने को मिलेगा जो कि एक इंटरफेस लिंक है, और उसको क्लिक करने के बाद आप फोकस के वेब इंटरफेस पे पहुंच जाएंगे, जहां पर आपको प्रॉम्प्ट डाल के इमेजेस जनरेट करने का मौका मिलेगा। अब इस इंटरफेस में आपको दो ऑप्शंस नीचे मिलेंगे, इनपुट इमेज और एडवांस का। एडवांस के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको यहाँ पर सेटिंग्स देखने को मिलेंगी, जो कि बहुत से डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं, किस एस्पेक्ट रेशियो में आपको इमेज जनरेट करनी है या कितनी इमेजेस जनरेट करनी है। क्वालिटी भी आप मैनेज कर सकते हैं यहाँ से, लेकिन हम इसको डिफॉल्ट रहने देंगे। और आप स्टाइल के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको यहाँ पर स्टाइल्स भी देखने को मिलेंगे कि सिनेमैटिक बनाना है, एनीमे बनाना है, डिजिटल आर्ट बनाना है, बहुत से यार स्टाइल्स हैं, गिनते गिनते आप थक जाओगे, लेकिन हम इसको डिफॉल्ट ही रहने देंगे, ज्यादा छेड़खानी नहीं करेंगे। फिर यहाँ दो और ऑप्शंस हैं, मॉडल और एडवांस। मॉडल पे आप जाएंगे तो वहां पर देखने को पहले ही मिल जाएगा जगरनॉट मॉडल का यहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है, तो उसको डिफॉल्ट रहने दो। एडवांस सेटिंग्स को भी डिफॉल्ट रहने दो, कोई छेड़खानी मत करो। अब हम अपनी इमेज को जनरेट करेंगे। एस्पेक्ट रेशियो यहाँ पर हम वन इस टू वन ले लेते हैं, क्योंकि इंस्टाग्राम का पोस्ट का एस्पेक्ट रेशियो यही होता है। और मैं ये वाला प्रॉम्प्ट अभी डाल रहा हूँ, मैं इसको डिस्क्रिप्शन पे लिख दूंगा, आप चेकआउट कर लेना। वैसे आपका प्रॉम्प्ट अलग हो सकता है। सिंपली इस प्रॉम्प्ट को डाल के मैं जनरेट पे क्लिक करूंगा और जब ये खत्म होगी तो ऐसी इमेजेस आपको देखने को मिलेंगी, जो कि realistic तो है। अब इस इमेज को हम सेव करेंगे और नीचे एक और ऑप्शन होगा इनपुट इमेज का, उसे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा कि आप स्केल और variation, image prompt, in paint, out paint. हम इमेज प्रॉम्प्ट पे क्लिक करेंगे और ड्रॉप इमेज सेक्शन पे जाके हमने जो इमेज सेव करी है उसको अपलोड करेंगे। अब आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर एडवांस का ऑप्शन देखने को मिलेगा, उसे क्लिक करो तो आपको बहुत सी सेटिंग्स देखने को मिलेंगी। हम फेस स्वैप करना चाहते हैं तो फेस स्वैप का ऑप्शन हम सिलेक्ट करेंगे और अब आप कोई भी प्रॉम्प्ट डाल दो, आपका फेस जो है वो फिक्स हो गया है कि वही जनरेट होगा। अब जैसे कोई भी प्रॉम्प्ट मैं डाल देता हूँ, women wearing sari in a Indian wedding, अब वही इमेजेस जनरेट होंगी उसी फेस के साथ, लेकिन अलग अलग जो भी आप प्रॉम्प्ट डालेंगे उसके हिसाब से। जब मैं टेस्ट कर रहा था तो कभी-कभी बहुत ओकेशनली ऐसा हुआ कि वो फेस मैच नहीं हो रहा था, तो या तो आप फिर से ट्राई कर सकते हैं या आप दूसरे तरीके का इस्तेमाल कर सकते हैं जो बहुत लोग करते हैं। डिस्कॉर्ड पे जाओ, वहां पर एक बॉट होता है इनसाइट फेस नाम का, उससे आप फेस स्वैपिंग कर सकते हैं, जो कि मैंने अपनी इस वाली वीडियो में शेयर किया हुआ है। अब आती है वीडियो की बारी, जो कि सबसे कॉम्प्लेक्स होने वाला है आपकी ai influencer की जर्नी में, क्योंकि इसके तीन तरीके हैं। मैं आपको बता देता हूं, जो पसंद हो, जो श्रद्धा हो, उस हिसाब से आप इस वीडियो को लाइक कर देना, हो सके तो सब्सक्राइब का बटन भी छोड़ देना।
छोड़ दो। छोड़ दो, छोड़ दो।
हाँ हाँ छोड़ दो।
हाँ हाँ ऑटो।
तो पहला तरीका जो आपकी स्किल लेगा और बहुत जगह भी लेगा, समझ रहे हो ना, जगह। अगर आप वर्चुअल साइपैक इस क्रिएटर को जानते हैं तो ये एक ai influencer है, लेकिन इनकी वीडियोस काफी ज्यादा realistic होती हैं। तो ऐसी वीडियोस बनाने के लिए अनरियल इंजन का मेटा ह्यूमन का इस्तेमाल किया जाता है। देखो, कैरेक्टर बनाना ज्यादा मुश्किल नहीं है मेटा ह्यूमन के अंदर। आप सीधा मेटा ह्यूमन की साइट पे जाइए, डाउनलोड कीजिए उसके सॉफ्टवेयर को। हाँ, यही तो बड़ी बात है, बहुत भारी होते हैं ये सॉफ्टवेयर, लेकिन यहाँ भी फेस बनाना उतना ही आसान है जितना आप इंस्टाग्राम पे कोई एवेटार बनाते हो।
ये मजाक ज्यादा हो रहा तेरा।
सारी चीजें मिलती हैं एज एन टेम्पलेट पे। आपको कैसा फेस चाहिए उस फेस के हिसाब से आप डिजाइन करते हैं अपने कैरेक्टर का फेस। लेकिन बड़ी बात यहाँ तब आती है जब इसको वीडियो में कन्वर्ट करना होता है। तो उसके दो तरीके होते हैं, या तो आप अपनी पूरी जान लगा दो इसे सीखने में और हर एक्सप्रेशन को आप एनिमेट करो। ये अपने आप में इतना बड़ा टॉपिक है, इसके लिए हमने एक वीडियो ऑलरेडी प्लान किया हुआ है। अगर इस वीडियो में तीन हजार लाइक से ज्यादा आए तो हम वो अपलोड कर देंगे, चाहे हमारा सिस्टम हैंग क्यों ना हो जाए। लेकिन अगर आपके पास आईफोन है तो खुश हो जाओ, आपको अब अपनी स्किल लगाने की भी जरूरत नहीं है। आईफोन में लिडार सेंसर होता है और इसकी एक डेडिकेटेड ऐप भी आती है जहां पर आप अनरियल इंजन के इस मेटा ह्यूमन को अपने तरीके से मोशन ट्रैक करवा सकते हैं और एनिमेट कर सकते हैं अपने एक्सप्रेशंस को, वो भी रियल टाइम में। यार सालो तुम किस्मत वाले हो। या तो फिर आपका दूसरा ऑप्शन है सीजीआई सीखना पड़ेगा, तो भी टाइम लग जाएगा थोड़ा। तो दूसरा तरीका जान लो, वो है रनवे एमएल। जैसे अब इनका एक नया फीचर है मोशन ब्रश टूल, तो इन्फ्लुएंसर की जुल्फे लहरा सकते हो। लेकिन फिर वही बात आ जाती है, पैसा नहीं लगाना। तो बचा सिर्फ तीसरा ऑप्शन। अब ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है जिसका इस्तेमाल मैं भी करता हूँ अपनी वीडियोस में और आप भी कर सकते हो अगर चाहो तो। रूप एआई मॉडल की मदद से फेस स्वैप करना अपने वीडियोस का। भाई गूगल कोलैब का खेल है ये भी। अब एग्जांपल के लिए हमने जो एआई कैरेक्टर बनाया था, ये वाली आंटी, हमें इनका फेस मान लो इस वीडियो में लगाना है। फॉर एग्जांपल देख लो इनका चेहरा अलग है ना, हमें ये वाला लगाना है। तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक होगा, एक, एक मिनट में आ रहा हूँ, जब तक तू संभाल।
तुम लोग यहां पर आ जाओ, कनेक्ट करो और ये तीनों प्ले बटन को प्ले करो। फिर इस फोल्डर के इस बटन पर क्लिक करो, अपनी इमेज फाइल और वीडियो फाइल को अपलोड करो। याद रखना, अगर कोई नंबर या स्पेसिंग हो फाइल के नाम में तो उसका नाम बदलें। अब जैसा ही ये सब प्रोसेस खत्म हो, नीचे आपको लिंक मिलेगा, अपनी वीडियो फाइल का लिंक कॉपी करो और यहाँ पेस्ट करो, फिर इमेज को कॉपी करो और यहाँ पेस्ट करो और प्ले का बटन दबा दो। अब जब ये अपनी आखिरी सांसें ले रहा होगा तो सक्सेसफुल लिख के आएगा और एक स्वैप्ड फाइल बन जाएगी। इसे डाउनलोड कर लो बस। अब ये वापस आ गया।
और लो वीडियो तैयार। मैंने यहाँ पर दो और टूल्स का नाम नहीं लिया है, आप उसे भी यूज कर सकते हैं। पहला हेजेन है और दूसरा एक और टूल है, मैं यहाँ पर नाम दे दूंगा। वहां आप डांस मूव्स करा सकते हैं, तो उसका भी आप इस्तेमाल कहीं ना कहीं कर सकते हैं। लेकिन मैं एक चीज आपको बताना चाहूंगा, अगर आप रियल लाइफ वीडियोस बनाते हैं यानी खुद की वीडियोस बनाते हैं और आपको अपना चेहरा नहीं दिखाना, तो आप अपने कैरेक्टर का फेस अपने फेस पे भी लगा सकते हैं। लेकिन शर्त है आपका बॉडी टाइप भी वैसा ही होना चाहिए जो आपके कैरेक्टर का आपने बनाया है। तो वो थोड़ा एक डिसएडवांटेज हो जाता है इस चीज में। वो बात अलग है कि अनटिल एंड अनलेस आप किसी मीम पेज या सिर्फ मजे के लिए या एक्सपेरिमेंट करने के लिए एक ai influencer का चैनल बना रहे हैं, तब आप अपने अलग-अलग बॉडी टाइप्स का उसमें एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं।
अबे क्या?
ये तो आइडिया बन गया अबे, लिख लेता हूँ। अब बारी ऑडियो की, जो कि सबसे सिंपल है। 11 लैब्स पे जाओ, फ्री में भी आप कर सकते हो, लेकिन अगर फ्री का ऑप्शन आपको 11 लैब्स यूज ना करने दे रहा हो तो मैंने अभी ऑफर में उसे एक डॉलर में खरीदा था, जो कि यार ठीक है, एक डॉलर बहुत आज के जमाने के हिसाब से ठीक है यार ये। तो मैंने अपने ai influencer की आवाज कुछ ये रखी।
यार ये तुम्हारी बहुत गलत बात है। मैं कब से इंतजार कर रही हूँ, तुमने मजाक समझ रखा है क्या? चलो जल्दी सब्सक्राइब करो।
तो इसके बाद अब क्या करना है, इंस्टाग्राम का पेज बनाओ। अब ये मत कहना कि वो भी नहीं आता, अगर वाकई नहीं आता तो बहुत सुखी इंसान हो यार तुम, जिंदगी के मजे तो तुम ही ले रहे हो। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आपने ये सब चीजें कर ली, इसका मतलब ये नहीं है कि आप डे वन से ही पैसा कमाना चालू कर देंगे। चलो मैं आपको एक आइडिया देता हूं कि आप इस बिजनेस को और कैसे एक्सपेंड कर सकते हो। बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि आप एक लाइफस्टाइल या ट्रैवल इन्फ्लुएंसर ही बनाओगे ai का। वैसे आप न्यूज का भी बना सकते हैं, लेकिन हम मान के चलते हैं आपने ट्रैवल इन्फ्लुएंसर बनाया। अब आप इसको एक स्टेप और ऊपर ले जा सकते हैं अपना वेबसाइट और न्यूज लेटर बना के। इवन आप आगे जाके इनका पॉडकास्ट खोल सकते हैं, किसी के साथ नहीं, सिंगल पॉडकास्ट 11 लैब्स की मदद से आप बना सकते हैं। देखो यार टाइम लगेगा, यहाँ इंसानों को 4 से 5 साल हो गए हैं इन सब चीजों को करते करते। बस आपकी क्रिएटिविटी, पेशेंस और कंसिस्टेंसी काफी है इस मार्केट में अपनी पहचान बनाने के लिए। वैसे आपको अगर यूट्यूब आइडियाज चाहिए हो जो कि यूनिक हो, लोग देखे बिना रह ना पाए, तो उसके लिए ये वीडियो। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बी बिजी।
इंसान था पहले बंदर, इंसान था पहले बंदर।